आपको एक बार फिर से मुझे रोकना पड़ रहा है। sushil modi पहुंच गए हैं वोट डालने के लिए। हम तस्वीर दिखा रहे हैं अपने दर्शकों को। देखिए, sushil modi पहुंचे पहले बिहार के राज्यपाल को आपने देखा, वो वोट डालने के लिए पहुंचे। sushil modi पहुंचे हैं वोट डालने के लिए। बहुत अहम दौर है ये, दूसरे दौर का आज मतदान हो रहा है बिहार में। चौरानवे सीटों पर वोटिंग हो रही है, लेकिन ये दौर इसलिए भी अहम है क्योंकि सबसे ज्यादा सीटों पर इस दौर में मतदान होना है। आज मतदान की प्रक्रिया शुरू हो गई है। तस्वीरों में ये देखिए आप, sushil modi पहुंचे हैं मतदान के लिए, वोट करने के लिए। और इससे पहले राज्यपाल जब मतदान करने के लिए पहुंचे, उनसे सवाल किया गया तो उन्होंने सीधे सीधे बिहार की जनता से, बिहार के आज के वोटर से कहा कि आप अपने घर से निकलिए और मतदान कीजिए। काफी अहम दिन है ये, लोकतंत्र का पर्व होता है और इस दिन आपको अपने मताधिकार का इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि आगे का जो भविष्य है, आपका नेता है, आपकी सरकार है, वो कौन हो ये तय करने का दिन आज आपके लिए है। आगे आप शिकायत नहीं कर सकते अगर आज आपने मतदान नहीं किया, अपने मताधिकार का इस्तेमाल नहीं किया, तो फिर आप शिकायत करने वाले भी नहीं हो सकते। आज के दिन ही आपको यह तय करना पड़ेगा कि आपका भविष्य, आपका नेता, आपका मुख्यमंत्री, आपका एमएलए कौन हो। इसलिए अपने घर से निकलिए और सोशल डिस्टेंसिंग का किस तरीके से पालन किया जा रहा है उसकी भी तस्वीर देखिए। देखिए, क्योंकि ये बहुत अहम दिन है और आज क्योंकि मतदान होना है और मतदान केंद्रों पर पहले से दिशा निर्देश लिखे गए हैं, बताया गया है, लोगों तक ये मैसेज पहुंचाया गया है कि कैसे आपको मतदान करना है, सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखना है। और इस बात को लेकर वहां जो व्यवस्था की गई है वो किस तरीके की है वो भी तस्वीर में आप देखिए। सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखते हुए मतदाता खड़े हैं और ये देखिए तस्वीर में, तस्वीर में sushil modi आपको दिखाई दे रहे हैं जो पहुंचे हैं मतदान करने के लिए। लेकिन मतदान केंद्रों पर मास्क, ग्लव्स, सैनिटाइजेशन और सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखा जा रहा है, जैसा कि निर्देश दिया गया था। राकेश पांडे हमारे साथ जुड़े हुए हैं। राकेश, बिहार में आप भी घूम रहे हैं, मैं भी घूम रहा हूं। बिहार में एक बात कही जा रही है कि जो जेडीयू का वोटर होता है और बीजेपी के जो वोटर होते हैं वो बहुत ज्यादा बोलते नहीं हैं, वो अपना काम तभी करते हैं जब उनको मतदान करना होता है और उनको मतदान किसको करना है वो आखिरी वक्त तक किसी को बताते नहीं है। लेकिन हमने तस्वीरें आज
लोग घरों से बाहर निकले, दूरी बनाए रखें, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, मास्क लगा के रखें और अपने वोट का अब अवश्य मतदान करें।
क्या सर सर पीएम पीएम वीआईपी कल्चर खत्म करने की बात करते हैं।
आगे ले जाएंगे या फिर ये माना जाए कि जो साइलेंट वोटर है जिसने अपना रुख नहीं दिखाया है वो नतीजा बदल देगा।